मुनाफी की खुश्बू से भरा गेंदा फूल जानिये किन किसमों की खेती से होगा अच्छा लाब गेंदा की खेती की जब बात आती है तो हम देख रहे हैं कि भारत वर्स में गेंदा खेती बहुत पुराने वर्सों से चली आ रही है लेकिन किसान करते हैं कि आई पारम परी खेती करते चले आ रहे हैं जो लोकल बराइटीज होती हैं जो वहाँ इस्थानी जो जातियां हैं उन्हीं को लगा लेते हैं तो उनको लगाने से होता क्या है कि उन्हें बहुत जादा लाप राप्त नहीं होता है गेंदे के लिए भारती किश अनसंदान संस्तान दिली भारती बनस्पत विसर्च संसो संस्तान लखनू और भारती बागवानी संस्तान बंगलोर ये गेंदे के लिए जो बहुत ज़ादा इन्होंने काम किया है और काम करने के बाद इनका ये कहिना है कि पारम पर एक खेती से हट करके और जो नसील जातियां है उन जातियों को ही लगाएं अब उसमें भी उन्होंने अलग अलग बर्गी करन कर दिया है जैसे अफरीकन गेंदा मैक्सिकन गेंदा उसके बाद आपका जो है वो फ्रेंच ग करना है तो हमको अफरीकन गेंदा से अच्छी कोई बराइटी नहीं है अब अफरीकन गेंदा जो है वो उसमें जो बराइटियां है उसमें आपका क्लाई में कोलरेट क्रांड आप गोल्ड फर्स्ट लेड़ी जॉइंड संसेट इनियन चीफ ग्लाइटर्स जूबली मैन इ सब जो है अफरीकन गेंदा की जो है तो कहने के मतलब यह है कि नहीं मैसे जो सेलेक्शन करें अगर आपको कट फ्लावर से जानी कट फूल की जो है खिती कर करनी है तो इनहीं मैसे आप ले उसके बाद दूसरा आता है मैक्सिकन गेंदा इसमें जो है इस्टेमट लिूसीड एक बराइटी है इस्टेमस लेमोनी और तीसरा है इस्टेमस माइन यूटा माइन यूटा जो है यह तीन बराइटी है इसमें मैक्सिकन में उसके बाद जो फ्रेंच गेंदा है जो हमारे मंदिरों में भी इस्टेमाल होता है और सजावट में भी काम आता है तो यह धारीद और इसमें जो है चित्ती पड़ी हुई होती है और इसकी पैदावार भी बहुत अधिक होती है तो इस फ्रेंच गेदा में जो है सबसे बड़ी बात ही है कि पौदा जो होता है जाड़ी नुमा होता है और पौदा जो है बढ़ता है काफी इस पेस लेता है तो इसमें फूल भी जो है बहुत अच्छे आते हैं तो इसमें जो बराइटी हैं वो एक तो है बोलो रो गोलडी, गोल्डन ओरेंज, गोल्डन जेम, रेड कोट पिगमी, प्रेटी जाय, रोजन, रेड हेड्ड, ये जाती हैं जो हैं इसमें जो है फ्रेंच गेंदा में हैं जिनको की हमें में भी निकाली हैं जिनकी पेदावार काफी अधिक होती है और उसमें जो है नगेट टेट्रा सफुरेड पूसा नारंगी गेंदा पूसा बसंती गेंदा ये विशेश हैं तो कहने का मतलब जो है हमारा ये है कि पारम परिक खेती से हट करके गरम इन जातियों को गर चैन करत हैं तो हमको काफी इससे मुनाफा होगा काफी हमको जो इलाब होगा